हेलो फ्रेंड्स, मैं रिया यादव आपकी physics की mentor. Welcome to my channel Purvanchal study platform. तो आज हम physics का mechanical properties of fluid का variation of pressure with depth देखते हैं। तो आइए देखते हैं, मज़ा आएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये देखते हैं, ये कंटेनर जो है ये कंटेनर रेस्ट में है और इसी के इमेजिनेशन से एक और कंटेनर जो कि रेस्ट में है और इस पर इधर से एफ वन का प्रेशर, इधर से एफ टू का प्रेशर लगाया जा रहा है और इसकी जो हाइट है वो एच है। और आप जानते हैं कि इसके नीचे से एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लगता है, यानी वर्क करता है, और एरिया ए लगाया गया। तो rho means density of liquid and cylinder is at rest. और अगर सिलेंडर रेस्ट पे है तो इसका नेट फोर्स जीरो रहेगा, ये आप जानते हैं। तो जो M G plus F two है वो M G plus F one है वो एफ टू के बराबर रहेगा। और आप जानते हैं कि यहाँ पर कि जो रो होता है वो rho equal to mass upon volume, तो हमने मास की जगह रो वॉल्यूम लिख दिया और जी और F one equal to F two, यहाँ पर पी वन इंटू ए क्यों लिखा गया, क्योंकि आप जानते हैं कि pressure equal to force upon area होता है, तो हमने फोर्स की जगह प्रेशर इंटू में एरिया कर दिया और रो ए इंटू में एच जी, और हर जगह ए है, ए कॉमन होके कट जाएगा, तो बचेगा rho G H equal to P two minus P one. P two minus P one मतलब कि चेंज इन प्रेशर, और चेंज इन प्रेशर जो है वो रो जी एच के बराबर आ गया। और यहाँ पर रो भी कांस्टेंट है, जी भी कांस्टेंट है, बचा हाइट, तो जो डेल्टा पी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा हाइट के, यानी एच के। और हाइड्रोस्टेटिक पैराडॉक्स क्या होता है, आइए देखते हैं। The pressure exerted by a liquid depends only on the height of liquid column and is independent of the shape of the containing vessel. यानी जो वो प्रेशर जो लिक्विड के द्वारा लगाया जाए वो बस और बस हाइट पे डिपेंड करता है और उसका जो शेप होता है वो इंडिपेंडेंट होता है। आपकी मतलब ये आप देखिए, ये थ्री वेसल है, एक इस टाइप का और एक इस टाइप का और एक इस टाइप का। तो ये हमने इसमें लिक्विड रख दिया, वो भी सेम हाइट में सेम लिक्विड हमने रखा है, तो इसका जो भी होगा प्रेशर वो कितना होगा, तो इसका सवाल है कि वो हर जगह से बराबर ही होगा, चाहे जैसा भी लिक्विड हो, यानी कि इसका भी रो, इसका भी रो, रो हर जगह जी, यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और I hope को आप लोग जानते होंगे कि हाइट एच, तो रो जी एच हो जाएगा। यही होता है हाइड्रोस्टेटिक पैराडॉक्स। और फिर हम देखते हैं पास्कल लॉ।
पास्कल लॉ क्या होता है? These law that the increase in pressure of uh, one point of the enclosed liquid in uh, equilibrium of rest is transmitted equally to all other points of the liquid and also to the walls of the container, provided the effect of gravity is neglected. यानी कि अगर आप प्रेशर को बढ़ाते हो किसी भी एक पॉइंट से और वो फ्लूइड अगर इक्वल होता है किसी अदर पॉइंट के लिक्विड से to the walls of the container और वॉल की कंटेनर से, तो पास्कल लॉ होता है। और आप ये भी जानिए कि पास्कल लॉ को पढ़ने के लिए हमें जो भी ग्रेविटेशनल फोर्स है उसको निगले यानी उसको एक बार इग्नोर करना होगा उसको पढ़ने के लिए, तभी हम पास्कल लॉ को अच्छे से जान पाएंगे। और एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है? The gaseous envelope surrounding the earth is called earth atmosphere. The atmospheric pressure at any point is equal to the weight of a vertical column of air unit cross-sectional area extending from that point to the top of the earth atmosphere. आप लोग, आपके ऊपर हर जगह से प्रेशर लग रहा है ऐसा आप लोग जानते हैं या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन आप एटमॉस्फेयर आप पे हर जगह से, हमें वो क्यों नहीं पता चल पा रहा है कि हमारे ऊपर से हर जगह हर टाइम प्रेशर लगाया जा रहा है, क्योंकि वो आल डायरेक्शन यानी कि हर जगह से लगाया जा रहा है, यानी बट, अ, हमारे ऊपर कितना प्रेशर लगाता है उसी को हम एटमॉस्फेरिक, यानी कि हमारे ऊपर एटमॉस्फेयर कितना प्रेशर लगाता है उसी को हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोलते हैं। जो गैसियस इन्वेलप होता है अर्थ के सराउंडिंग उसको हम अर्थ एटमॉस्फेयर करते हैं। और जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है किसी भी पॉइंट का वो इक्वल होता है किसी भी वर्टिकल कॉलम के वेट के और क्रॉस सेक्शनल एरिया यानी कि एरिया मतलब, अ, क्रॉस सेक्शनल एरिया मतलब कि एक unit metre square area extend करने पे उस पॉइंट से top of the earth surface. और फिर हम एक्स-, मतलब हाइट ऑफ एटमॉस्फेयर ये सब वगैरह हम अगले वीडियो में देखेंगे। आज तक ऐसे हम अपना फिनिश करते हैं।